So hello friends, welcome back to our another video. तो फ्रेंड्स यार आज का टॉपिक होगा हमारा ट्यूमर और नियोप्लाज्म। फ्रेंड्स यार टॉपिक शुरू करने से पहले आप चैनल को कर दिए सब्सक्राइब। तो फिर शुरू करते हैं आज का टॉपिक ट्यूमर और नियोप्लाज्म। फ्रेंड्स यार ट्यूमर होता क्या है? ट्यूमर को अगर हम हिंदी में समझे तो इसका मतलब होता है रसोली। रसोली नाम तो आपने सुना ही होगा। तो फ्रेंड्स यार जो नियोप्लाज्म होता है, नियोप्लाज्म का मतलब अगर हम देखें तो अगर हम इसको डिवाइड कर दें नियो और प्लाज्म में, तो फ्रेंड्स यार नियो का मतलब होता है नया और प्लाज्म का मतलब होता है वृद्धि, मतलब नई वृद्धि। तो इसी प्रकार शरीर की कोशिकाओं में बिना कारण अनियमित वृद्धि हो उसे ट्यूमर कहते हैं। ठीक है, अगर जीवाणु संक्रमण, विषाणु संक्रमण या किसी अन्य कारणों से किसी अंग का आकार बढ़ता है तो उसको हम ट्यूमर नहीं, उसको हम हाइपरप्लेसिया कहते हैं, क्योंकि ये इन्फेक्शन की वजह से अंग का आकार बढ़ता है, इसलिए हम इसको हाइपरप्लेसिया बोलते हैं। जो ट्यूमर होता है उसमें अनियमित रूप से और बिना कारण के शरीर की कोशिका, शरीर का जो अंग होता है उसका, उसमें वृद्धि होती है, तो उसको हम ट्यूमर कहते हैं।
अगर हम मांसाहारी और शाकाहारी पशुओं का कंपैरिजन करें तो, तो मांसाहारी पशुओं में ट्यूमर ज़्यादा पाया जाता है। मांसाहारी पशुओं में ट्यूमर ज़्यादा पाया जाता है। ट्यूमर दो प्रकार के होते हैं, एक बेनाइन ट्यूमर और दूसरा मैलिग्नेंट ट्यूमर, उसको हम कैंसर भी बोलते हैं। तो बेनाइन ट्यूमर होता क्या है? अगर हम बेनाइन ट्यूमर को एक बार निकाल दे तो यह दोबारा नहीं होता, और दूसरी तरफ मैलिग्नेंट ट्यूमर में अगर इसको निकाल दिया जाता है तो यह दोबारा वृद्धि कर लेता है। ठीक है, और बेनाइन ट्यूमर एक अंग से दूसरे अंग में नहीं फैलता, और उस दूसरी तरफ मैलिग्नेंट ट्यूमर रक्त के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर फैलता है, इसीलिए ज़्यादा ये होता है, इफेक्टिव होता है या डेंजरस होता है। इसीलिए मैलिग्नेंट ट्यूमर को ठीक नहीं किया जा सकता, लेकिन बेनाइन ट्यूमर को ठीक किया जा सकता है। तो ट्यूमर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है, जैसे पहले आगे पेपिलोमा। पेपिलोमा को स्किन ट्यूमर भी बोलते हैं। अगर मसल ट्यूमर हो तो उसको मेयोमा बोलेंगे, बोन ट्यूमर हो तो उसको ओस्टियोमा बोलेंगे। मैलिग्नेंट ट्यूमर और बेनाइन ट्यूमर के बाद आती है इनकी ट्रीटमेंट। तो फ्रेंड्स यार इसकी ट्रीटमेंट पर सबसे पहले हम देखेंगे लिगेशन। लिगेशन जिसे पेंडुलेंट ट्यूमर या लटकते हुए ट्यूमर लिगेशन द्वारा निकाला जा सकते हैं। इसमें हम ट्यूमर के बेस पर टांके लगाकर जो ब्लड फ्लो होता है उसको बंद कर दिया जाता है। इसमें छोटे आकार के ट्यूमर लगभग 10 दिन के भीतर सूख कर गिर जाते हैं, इसे लिगेशन बोलते हैं।
और दूसरे नंबर पे आ गया रेड हॉट आयरन। इसमें आयरन रोड को लाल गर्म करते हैं और ट्यूमर के बेस को जला दिया जाता है। तीसरे नंबर पे आ गया यूज़ ऑफ केमिकल। इसमें केमिकल का यूज़ किया जाता है, जैसे नाइट्रिक एसिड, एसिटिक एसिड का यूज़, केमिकल का यूज़ करके ट्यूमर की कोशिकाएं नष्ट की जाती जाती है। और चौथे नंबर पे आ गया आपका ऑपरेशन। इसमें ट्यूमर पर चीरा लगाया जाता है, ट्यूमर के जो आसपास के टिश्यू होते हैं उनको अलग कर दिया जाता है और उसे काट कर बाहर निकाल दिया जाता है, यानी अलग कर दिया जाता है बॉडी से। इसे ऑपरेशन करते हैं। लेकिन इन ट्रीटमेंट से हम सिर्फ बेनाइन ट्यूमर को ठीक कर सकते हैं, मैलिग्नेंट ट्यूमर को नहीं, क्योंकि मैलिग्नेंट ट्यूमर का ट्रीटमेंट करके वो दोबारा वृद्धि कर लेते हैं और बेनाइन ट्यूमर दोबारा वृद्धि नहीं कर पाते। इसीलिए ये ट्रीटमेंट बेनाइन ट्यूमर पर ही इफ़ेक्टिव होती है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो या हेल्पफुल लगी हो, तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। तब तक के लिए बाय बाय।